नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है फिर से Self Study के इस चैनल में। और आज की जो न्यूज़ है या आपकी, आप कह सकते हो कि आज की जो कहानी है वो बेस्ड है टर्की वर्सेस वर्ल्ड, यानी ऐसे हालात क्रिएट हो चुके हैं कि एक तरफ टर्की है और उसके वर्सेस पूरा वर्ल्ड आकर खड़ा हो गया। अब कैसे ये चीज़ें बनी हैं, ये कौन से हालात हुए हैं, आज हम इस वीडियो में इस, इन सब चीज़ों को जानने वाले हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल जो इसका टाइटल है battle for resources in the eastern Mediterranean, यानी जो रिसोर्स जो मिले हैं, अ, ईस्टर्न Mediterranean यानी पूर्वी भूमध्य सागर में, उसको लेकर जो है लड़ाई वाले माहौल हो गए हैं वहाँ पर। इन सब चीज़ों को हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। एक रिपोर्ट आई है, एक प्रोजेक्ट, अ, फोर्स नाम से एक रिपोर्ट आई है। प्रोजेक्ट फोर्स क्या है, एक जो बैटल के जो हालात बन गए हैं, जो, अ, बैटल के जो हालात बन गए हैं, अ, Mediterranean सी में, किस किस के देश के बीच में बने, ये सब चीज़ें हम आने वाली इसी वीडियो में देखने वाले हैं। तो ये जो एक रिपोर्ट है, ये अल जजीरा जो एक गल्फ का एक फेमस न्यूज़पेपर है, जैसे भारत का द हिंदू है, अ, वैसे ही गल्फ या फिर कहें कि, अ, ब्रिटेन का बीबीसी है, ऐसे ही गल्फ देशों का एक मोस्ट पॉपुलर न्यूज़पेपर है अल जजीरा। तो यहाँ से रिपोर्ट मैंने ली है, अ, अपना क्रेडिट मैं इसी को देना चाहूँगा, ये नहीं है कि मैंने कोई अपनी तरफ से बनाई है। यहाँ जाकर आप ये टाइटल खुद सर्च करेंगे तो आप लोगों को ये चीज़ें मिल जाएंगी। तो शुरुआत करते हैं। आपको पता है कि कुछ टाइम पहले ही, अ, टर्क, अ, फ्रांस ने क्या किया था, फ्रांस ने अपने जो रफाल है, रफाल कहाँ स-, अ, खड़े कर दिए थे, ग्रीस के पास। ग्रीस के पास एक तट के पास वहां पे अपने रफाल ला के रख दिए थे, अ, और टर्की को पीछे हटना पड़ा था। और अभी हाल ही फिलहाल में टर्की और ग्रीस आमने सामने आए थे एजियन सी को लेके, वहां पर वो रिसोर्सेज को वहां पर खोजने गए थे समुद्र में। तो वहां पर ग्रीस ने ये शिकायत की कि भाई देखो मेरे, अ, एक्सक्लूसिव इकोनॉमिकल जोन में ये टर्की आ रहा है। तो इस चीज़ को लेकर टर्की को बहुत ज़्यादा डांट पड़ी थी और वो डर के पीछे हटा था। आज जो मेन जो किरदार है ये किस लिए हुआ, क्यों हुआ, ये अल जजीरा की रिपोर्ट में सामने आया है। फर्स्ट ऑफ ऑल तो हम अपने भारत के पर्सपेक्टिव से ये देख लेते हैं कि Mediterranean सी यानी भूमध्य सागर कहाँ है। ये रहा हमारा प्यारा भारत और हमारे प्यारे भारत की तरफ यहाँ चलते हैं तो यहाँ सीरिया, यहाँ ये जो है ना, ये यहाँ पर नाम आया नहीं पूरा, तो ये पूरा जो है वो Mediterranean सी हो गया। यहाँ है स्वेज कनल, यहाँ है स्वेज कनल जो रेड सी को, ये रेड सी को और भूमध्य सागर को जो है वो आपस में जोड़ती है। चलिए अब थोड़ा सा इसको जूम करके देखते हैं। तो ये रहा Mediterranean सी और उन्होंने क्या कहा है, ईस्टर्न Mediterranean ने, ईस्टर्न मेडिटे-, अ, सॉरी, ईस्टर्न Mediterranean सी के अंदर जो है वो ये हालात बने हुए हैं, अ, लड़ाई वाले। तो एक बार जरा ईस्टर्न Mediterranean का यानी, अ, पूर्वी भूमध्य सागर देख लेते हैं कहाँ पड़ता है। ये देखो, ये होता है नॉर्थ, यहाँ होता है साउथ, यहाँ होता है वेस्ट, यहाँ होता है ईस्ट। तो ईस्ट में ही तो ये पूरा Mediterranean सी है, भूमध्य सागर है, तो इसके ईस्ट में चलते हैं तो यहाँ पर तो पूरी की पूरी जो लड़ाई है या यहाँ पर पूरी की पूरी जो लड़ाई है वो यहाँ पर बनी हुई है। अब इस कहानी के जो है वो तीन पात्र होने वाले हैं। पहला पात्र जो है वो है ग्रीस, दूसरा पात्र है टर्की और तीसरा पात्र है साइप्रस। ये मोस्ट इंपोर्टेंट कह सकते हो कि इस कहानी का मोस्ट इंपोर्टेंट किरदार होने वाला है कि ग्रीस, जो ग्रीस और टर्की के बीच में अब तक जो एजियन सी को लेके जो चल रहा था, जो टर्की जो अपनी जहाज वो एजियन सी में लेके चला गया था, जो ई ई जेड यानी एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन जो ग्रीस का आता है। अब ये सारी चीज़ें मैं बताने वाला हूँ, ई ई जेड क्या होता है, एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन क्या कहते हैं, इन सब चीज़ों को हम डिस्कस करने वाले हैं। हाल फिलहाल में थोड़ा सा पीछे की एक बार इन्फॉर्मेशन दे दूँ, उसमें था कि भाई टर्की जो है अपने सर्वे वाले जहाज और उसके सर्वे जहाज के आसपास जो थे वो लड़ाकू जहाज, समुद्री लड़ाकू जहाज उसके आसपास उसकी रखवाली करते हुए ग्रीस के इकोनो एक्सक्लूसिव इकोनॉमिकल जोन में जाकर जा पहुँचे थे और वो रिसोर्सेज की खोज में आए थे। आज अब जो इनकी रिपोर्ट आई है अल जजीरा की, इन्होंने बताया है कि जो मेन जो प्रॉब्लम है वो स्टार्ट होती है भाई साहब 2018 से। फरवरी 2018 की बात है कि एक इटली की एक कंपनी है, इटली के एक कंपनी ने साइप्रस के साइप्रस के ही एक क्षेत्र ब्लॉक सिक्स के पास 3.5 trillion cubic metre natural gas खोजी है। कितनी खोजी है भाई? थ्री पॉइंट फाइव, तीन पॉइंट पांच दस, तीन दशमलव पांच trillion cubic metre जो है वो गैस खोजी गई है इटली के कंपनी द्वारा साइप्रस के जो एक आइलैंड है, साइप्रस का ही एक पार्ट है ब्लॉक सिक्स, वहाँ पर। अब वो कितनी होती है 3.5 trillion cubic, तो ये मैं आपको बताना चाहूँ तो ये इतनी होती है कि जो most consumption, most power consumption जो देश है यानी अमेरिका, अगर वो अपने सारे रिसोर्सेज एक बार बंद कर दे, सारे रिसोर्सेज का मतलब है वो पेट्रोल से चलने वाले जितने भी हैं, डीजल से चलने वाले जितने भी हैं, बिजली से चलने वाले जितनी भी चीज़ें हैं, या हम कहें कि सोलर सिस्टम से चलने वाली जितनी भी चीज़ें, वो सब कुछ यानी अपने पावर जहाँ से भी वो चीज़ लेता है वो सब कुछ अगर वो हटा दे और सिर्फ और सिर्फ इस गैस को वो यूज़ करे अपने संसाधन के तौर पर, अपने बिजली बनाने में, गाड़ी चलाने में, फैक्ट्री चलाने में, सब कुछ अगर इस चीज़ का वो यूज़ करे सिर्फ और सिर्फ इसका, तो अकेला अमेरिका जो है वो इसके ऊपर 10 साल तक चल सकते हैं। अकेला अमेरिका जो है वो 10 साल तक चल सकता है। और साथ ही साथ ये कहाँ पर खोजा गया है? ये ब्लॉक सिक्स जो साइप्रस के पास है, ठीक है, साइप्रस के इकोनॉमिकल एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन में पड़ता है। आप सारी चीजें बताऊँगा कि ई ई जेड कहते हैं इसको, एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन में पड़ता है। ये क्या होता है इस चीज को भी हम डिस्कस करने वाले हैं। और साथ ही साथ इन्होंने 5.13, ये रहा 5.13 trillion cubic metre जो है वो कहां पर खोजी, वो नील नदी के मुहाने के पास खरीदी। तो यहाँ पर वो जो है वो चीजें वाई फाइव पॉइंट वन थ्री यहाँ पर भी होने का अंदेशा बताया गया है, कितना 5.13। अब तो सारी लड़ाई स्टार्ट हो चुकी है अब सिर्फ और सिर्फ इस नेचुरल गैस के भंडार के ऊपर। ध्यान रखने वाली है बात किसकी हो रही है, नेचुरल गैस के भंडार के ऊपर। अब जाहिर सी बात है कि नेचुरल गैस इतनी मात्रा में है तो सारे के सारे देश आएंगे। सारे के सारे देश कौन कौन से आएंगे, इसमें आएगा Greece, Lebanon, Israel, Jordan, Egypt, Turkey, सारे के सारे देश सिर्फ और सिर्फ इस नेचुरल गैस को पाने के लिए लड़ाई में आ गए। तो अब क्या होता है, अब इसके ऊपर क्लेम कौन करेगा? अब वो आएगा ना, किसी का तो क्लेम होना चाहिए ना। तो अभी मैंने क्या कहा, इस कहानी का मेन पात्र कौन है, इस कहानी का मेन पात्र है ये साइप्रस। सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट जो है इस कहानी का वो ये होने वाला है। अब साइप्रस जो है वो एक देश है, अभी फिलहाल देश समझ लो, मैं इस चीज को भी क्लियर करने वाला हूँ, वो देश मैं क्यों नहीं बोल रहा हूँ इसको। तो साइप्रस जो है वो एक देश है, इसने सबसे पहले कहा कि मैं क्लेम करता हूं इस चीज के ऊपर, ये जो यहाँ पर रिसोर्सेज खोजे गए हैं वो मेरे हैं, यानी साइप्रस कहता है ये मेरे हैं। कैसे मेरे हैं? क्योंकि ये कह रहा है कि ये जो है वो मेरे एक्सक्लूसिव इकोनॉमिकल जोन में पड़ते हैं, एक्सक्लूसिव, एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन में पड़ते हैं। अब आप पूछोगे सर ये एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन क्या होता है? तो 1985 के अंदर, 1985 के अंदर ईयू के साथ या ओ सॉरी यूएन के साथ एक समझौता हुआ था, एक समझौता होता है 1985 के अंदर। ये देखो 1985 के साथ यूनाइटेड नेशन के साथ एक समझौता होता है, एक समुद्री लॉ कह सकते हो इसको। उसके अकॉर्डिंग क्या होता है, एक कोई भी देश होता है तो उस देश के 12 नॉटिकल माइल, 12 एनएम यानी 12 नॉटिकल माइल को उसको कहा जाता है उसका टेरिटोरियल जोन। और 12 और उसके जमीनी क्षेत्र से स्टार्ट होकर 200 नोटी 200 नॉटिकल माइल तक को कहा जाता है उसका ईईजेड यानी एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन। अब ये 12 नॉटिकल माइल कितना होता है सर? ये एनएम क्या होता है? एनएम का तो मतलब हो गया नॉटिकल माइल, और एक नॉटिकल माइल होता है 1.89 किलोमीटर, यानी मैं कहूं कि इसका 22 किलोमीटर, 22.2 किलोमीटर जो है वो इसका टेरिटोरियल हो गया। और 370 किलोमीटर जो है ये जो एरिया हो गया, यहां से जमीनी से लेके जहां से देश शुरू होता है, यानी जो जमीन का जो क्षेत्र है वहां जहां से ये देश शुरू होता है, और उसके दो सौ सेट, दो सौ नॉटिकल माइल यानी 370 किलोमीटर के एरिया में जितनी भी चीजें आती हैं वो सारे की सारी किसकी होंगी, उसी देश की होंगी जिसका वो ईईजेड होगा। भारत का भी एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन है, ठीक है। और अब ट्विस्ट क्या है, ट्विस्ट ये है, ट्विस्ट ये है कि टर्की ने इसके ऊपर साइन नहीं कर रखे हैं। ट्विस्ट ये आता है कि टर्की ने इसके ऊपर साइन नहीं कर रखे हैं। टर्की कहता है मैं तो ये एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन तो मैं मानता ही नहीं हूं, मैं मानता हूं कॉन्टिनेंटल सेल्फ को।
उसने टर्की ने क्या कहा, मैं ये सब चीजें तो नहीं मानता कि भाई मैं ई ई जेड क्या होता है मुझे नहीं पता, हाँ मैं ये जरूर मान सकता हूँ 12 नॉटिकल माइल, लेकिन ये 200 नॉटिकल माइल ये मैं नहीं मानता, मैं तो मानूँगा सिर्फ और सिर्फ कॉन्टिनेंटल शेल्फ को। अब ये क्यों मानेगा और इसको लेके इसने लीबिया के अंदर जो प्रॉब्लम क्रिएट कर रखी है ना, सिर्फ और सिर्फ इस कॉन्टिनेंटल शेल्फ को लेकर कर रखी है। अब लीबिया के अंदर या इसने क्या कर रखा है वो सारी की सारी कहानी हम आज की इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। तो चीज समझ में आई, 12 नॉटिकल माइल क्या हुआ और ई ई जेड जो है वो ये मानता ही नहीं है और भारत, हम कहते हैं कि भारत ने इसके ऊपर साइन कर रखे हैं। अब सबसे बड़ा सवाल उठता है, ये साइप्रस जो मैंने कहा ये देश ये है कौन, आखिर ये इसकी हिस्ट्री क्या है, कौन है ये, कहाँ से आया है, तो जरा इसकी हिस्ट्री के बारे में भी बात कर लेते हैं। साइप्रस जो है 1960 में आजाद हुआ था। 1960 में ये आज़ाद हुआ यूनाइटेड किंगडम से। यूनाइटेड किंगडम जो था इसके ऊपर अधिकृत था यूनाइटेड किंगडम के अंडर, और यूनाइटेड किंगडम से आज़ाद होने के बाद 1960 में यूनाइटेड किंगडम ने साइन करवाए ग्रीस और टर्की से कि भाई कोई भी इसके ऊपर अपना अधिकार नहीं जताएगा और इसको फ्री रखा जाएगा और इसको एक देश का दर्जा दिया जाएगा। चीजें क्लियर हुई। 1960 के अंदर ये सब चीजें हो गई, यूनाइटेड किंगडम निकल गया, यूके यहाँ से निकल गया। अब क्या होता है, अभी फिलहाल ये रिपब्लिक ऑफ साइप्रस लिख रखा है ना, इसको भूल जाओ एक बार। तब अब जब ये 1960 में जब आजाद हुआ था, ये रिपब्लिक ऑफ साइप्रस नहीं था, ये सिर्फ और सिर्फ साइप्रस है। साइप्रस के दो पार्ट थे, इसको कहते हैं नॉर्दर्न और इसको हो गया सदर्न। तो सदर्न वाले में जो था वो ज्यादातर ग्रीस वालों का प्रभाव था और नॉर्दर्न वाले में जो था वो टर्की वालों का भाव, अ, मतलब प्रभाव था। आप कह सकते हो कि ये जो सदर्न वाले थे, यानी ये जो नीचे की जो लाइन दिख रही है, ये वाला जो क्षेत्र था इसके ऊपर ज्यादातर यानी यहाँ के जो लोग थे वो ग्रीस में आस्था रखते थे और यहाँ के जो लोग हैं वो टर्की के अंदर आस्था रखते थे। कहानी आगे बढ़ती है, कहानी में 1974 आते हैं। 1974 में क्या होता है कि ग्री इसमें साइप्रस, साइप्रस में जो है सैनिक विद्रोह हो जाते हैं। सैनिक विद्रोह होने के कारण ये जो है वो ग्रीस के अंडर चला जाता है। लेकिन ग्रीस के अंडर आने के बाद ग्रीस इसको कहता है कि ये जो है एक रिपब्लिक ऑफ साइप्रस है, इसको रिपब्लिक ऑफ साइप्रस का दर्जा यानी इसको इंडिपेंडेंट, अ, एक देश का दर्जा दे दिया जाता है। और इसका उदाहरण ये भी है कि ये एक ईयू का भी एक मेंबर है, यूरोपियन यूनियन का भी एक मेंबर है। और इधर बात करें नॉर्दर्न साइपन की, अ, नॉर्दर्न साइप्रस की, इसको कब्जा कर, इसके ऊपर कब्जा कर लिया जाता है 1974 के अंदर ही, जब सैनिक विद्रोह होता है और इसके ऊपर जब ग्रीस अपना कब्जा कर लेता है तो इन्वेड कर देता है टर्की, अपनी सेना लेके इसके ऊपर चढ़ जाता है और इतने एरिया को वो टर्की जो है अपने अंडर ले लेता है। टर्की कहता तो इस नॉर्दर्न, अ, साइप्रस को कि ये इंडिपेंडेंट है, लेकिन इसको कोई मानता नहीं है और जो मान्यता जो दी गई है वो इस सदर्न साइप्रस यानी रिपब्लिक ऑफ साइप्रस को दी गई है, इसको कोई मान्यता नहीं है। और इधर बात करें टर्की, टर्की इसको तो कहता है कि ये एक देश है, लेकिन जो ये रिपब्लिक ऑफ साइप्रस है इसको कहता नहीं, कहता ही नहीं है कि ये कोई देश है। ये चीज हुई क्लियर यहाँ पर। अब आगे चलते हैं, अब बात शुरू होती है economical zone E E Z versus कॉन्टिनेंटल शेल्फ। अब ये चीज क्या हुई, इस चीज को लेकर आगे चीजें बढ़ती हैं। तो एक बात होती है 2019 में, 2019 में एक चीज आती है, जैसे कि आपको पता है कि फरवरी 2018 में जब नेचुरल गैस का इतना बड़ा भंडार खोजा गया तो सब देशों की नज़र तो उसी के ऊपर रहेगी, सब लोग चाहेंगे कि वो जो भी एनर्जी है वो इस दे, हमारे देश में आए। तो ये क्या हुआ, 2019 के अंदर एक समझौता होता है। एक समझौता क्या होता है, एक समझौता होता है Egypt, Cyprus, Greece, Jordan, Israel and फिलिस्तीन। ये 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 इंपॉर्टेंट चीज़ है, आप देखने वाले हैं, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। फिलिस्तीन, इन देशों के बीच में एक समझौता होता है। समझौता क्या होता है, ईस्ट मेडिटेरियन गैस फॉर्म बना जा, बनाया जाता है, जिसके तहत एक 1900 किलोमीटर लंबी एक पाइप बिछाई जाएगी जो इजराइल, साइप्रस और नील नदी के मुहाने से निकलती हुई ये जो है वो कहाँ जाएगी, वो जाएगी यूरोप में। अब यूरोप में जाएगी, वहां की, वहां जो है उनको ये नेचुरल गैस दी जाएगी। अब सीधे सीधे तौर पे जब यूरोप में जाएगी तो यहाँ पर आ गया फ्रांस, यूरोप ने एंट्री मार ली यहाँ पर, क्योंकि उनको भी तो अब ये चाहिए कि, कि इसके ऊपर अब कोई गड़बड़ ना हो। अब यहाँ पर जब फ्रांस आया, क्या हुआ इस चीज को लेकर अभी टर्की के होशोबाज होशोबाज उड़ गए कि ये क्या हुआ, सब देशों ने मिलकर, सब देशों ने, ये रहा, सब देशों ने मिलकर क्या हुआ, यहाँ पर एक फॉर्म साइन कर लिया। फॉर्म साइन कर लिया तो टर्की को इसमें, टर्की तो आया ही नहीं, टर्की नहीं आया तो टर्की के होशोबाज उठे। अब इसके तो इसने क्या किया, अपनी जहाज भेज दी समुद्र के अंदर, इसने अपनी जहाज भेज दी समुद्र के अंदर। अब जब इसने भेजी सर्वे के लिए जिसके ऊपर ड्रोन लगे हुए थे, दिसंबर 2019 में, दिसंबर 2019 के अंदर इसने जब ये अपनी सर्वे वाली जहान जहाज भेजी, शिप भेजी जिसके ऊपर ड्रोन लगे हुए थे, तो इसको काउंटर करने के लिए फ्रांस जो था, फ्रांस ही आएगा अब तो, क्योंकि अब फ्रांस क्यों चाहता है, फ्रांस इसके अंदर क्यों आया, फ्रांस इतना इंटरेस्ट क्यों ले रहा था, क्योंकि फ्रांस को एक तरीके से वो अब रशिया के ऊपर, इसके ऊपर निर्भर नहीं रहेगा, नेचुरल गैस के ऊपर, रशिया के ऊपर वो निर्भर नहीं रहेगा, उसको एक अल्टरनेट कह सकते हैं कि अल्टरनेटिव मिल जाएगा उसको अपनी नेचुरल गैस के लिए, और वो मिल, मिल रहा था मेडिटेरियन सी से, तो ऑटोमेटिकली वो इस इस लड़ाई के अंदर शामिल होने वाला है, और वो हो गया। उसने अभी हाल फिलहाल में अपने राफेल जो है वो ग्रीस के एरिया के अंदर या ग्रीस के तट के पास या वहां पर उन्होंने वहां पर उतार रखे हैं। तो जब इसने भेजे और उस साथ ही साथ उन्होंने क्या किया, नेवल अभ्यास जो है वो साइप्रस के आसपास के क्षेत्र में करना शुरू कर दिया। वो ये बताने के लिए, इनको धमकाने के लिए कि अगर तुम नहीं माने तो भाई साहब अंजाम बहुत बुरे होने वाले हैं। अब एंट्री होती है, अब एंट्री होती है अंकल सैम की। <laughs> अब अंकल सैम की एंट्री होती है, अंकल सैम बोले तो यूएसए। अब एंट्री होती है अमेरिका की। अमेरिका बोला जुलाई 2020 में, अमेरिका बोला दो जुलाई 2020 में कि हम अब जो है वो साइप्रस को, हम जो अब हैं वो साइप्रस को क्या देंगे, साइप्रस की जो मिलिट्री है वहां की मिलिट्री को हम ट्रेन करेंगे, वहां की मिलिट्री को हम ट्रेन करने वाले हैं।
तो अब अंकल सैम आ गया। अब आप देखो तो अब डिप्लोमेटिक चीजें सीखो, अब समझने वाली चीजें हैं कि एक तरफ पूरा टर्की है, एक तरफ पूरा टर्की है, और अगर इसने ईयू के साथ साइन कर रखे हैं और यूएन के साथ साइन कर रखे हैं साइप्रस ने, तो एक तरफ पूरा वर्ल्ड आके खड़ा हो गया, क्योंकि अमेरिका, यू, ईयू और एक तरफ पूरा, एक तरफ की तरफ टर्की रह गया। तो अब मजे वाली बात यह होगी कि अब आने वाले वक्त में रशिया किसके साथ आता है, क्योंकि अब रशिया मेन रह जाता है यहाँ पर, और मेरे हिसाब से रशिया जो है वो शायद टर्की का साथ दे दे, लेकिन अभी हाल फिलहाल में इन दोनों के रिश्ते जो है वो अच्छे नहीं चल रहे। अभी मैं आपको कॉन्टिनेंटल शेल्फ और बता देता हूँ, ये कॉन्टिनेंटल शेल्फ चीज क्या है, ये कॉन्टिनेंटल कॉन्टिनेंटल खेल रहे हैं ना। अभी क्या हुआ कि कहाँ गया ये रहा, ये जो लीबिया है ना, लीबिया, इसके अंदर टर्की का ना बड़ा इंटरफेरेंस है। इंटरफेरेंस इसलिए है कि यहाँ पर एक ग्रुप है, टर्की का एक, एक ग्रुप है, कहाँ गया वो मैंने यहाँ पे लिखा था, हाँ ये रहा, देखो नवंबर 2019 में एक टर्की और जीएनए, ये एक ग्रुप है लीबिया का, लीबिया का, लीबिया जो है वो एक कंट्री है अफ्रीका की, और जिसके ऊपर वेपन एम्बार्गो लगा रखा है किसने, यूएन ने, वेब, कोई भी देश जो है वो इसको वेपन प्रोवाइड नहीं करेगा, क्योंकि वहां पर बहुत ज्यादा कत्लेआम हो रहा है, तो इसलिए कोई भी वहां पर वेपन प्रोवाइड नहीं करेगा। लेकिन टर्की, टर्की जो है वो लीबिया को खुले आम, मतलब खुले आम तो क्या, छुप छुप के वो है वो इसको वेपन दे जा रहे हैं। अब क्यों दे जा रहा है, इसके पीछे रीजन क्या है, क्योंकि इसकी जो अस्थिरता है लीबिया की, इसका फायदा उठा रहा है टर्की। अब क्यों ये कॉन्टिनेंटल कॉन्टिनेंटल शेल्फ खेल रहे हैं, इसने एक साइन कर रखा है इनके साथ, इनके साथ साइन क्या कर रखा है कि ये कॉन्टिनेंटल शेल्फ जो है वो जो लीबिया वाली है और जो ये टर्की वाली है, इसने ये कह रखा है कि मैं यहाँ पर जो भी इस कॉन्टिनेंटल में जितनी भी चीजें मिलेंगी, जितना भी रिसोर्स मिलेगा वो टर्की ले जाएगा, उसके बदले मैं आप लोगों को सपोर्ट कर दूंगा। ये सब चीजें चल रही हैं। तो कॉन्टिनेंटल कॉन्टिनेंटल अभी तो कह रहा है कि मैं कॉन्टिनेंटल शेल्फ को मानूंगा, क्योंकि इसने साइन कर रखा है, तभी ये हर जगह घूम रहा है। देखो दे, ये जो साइप्रस यहां पर है, इसके कॉन्टिनेंटल शेल्फ को ये मान के चल रहा है, कहता है ये तो मेरा कॉन्टिनेंटल शेल्फ है, ये तो मेरा एरिया है। तो इस चीज को लेकर इसने लीबिया के अंदर पूरी तरीके से अस्थिरता ला रखी है। तो ये चीज हुई पड़ी है, लीबिया को इसने किस लिए क्यों ला रखा है। एक दूसरी तरफ ये भी चीज आती है कि अब ये टर्की जो है इतना पागल क्यों हुआ पड़ा। एक तो रीजन ये हो गया कि इसकी पॉपुलेशन बढ़ती जा रही है, इसकी पॉपुलेशन बढ़ती जा रही है और इसका 90% यानी 90% जो नेचुरल गैस है इसके टर्की के, वो इंपोर्ट करता है, इसके पास है ही नहीं, इंपोर्ट करता है। और दूसरी चीज, यूएस ने इसके ऊपर इंपोज लगा, सेक्शन लगा रखे हैं, सैंक्शन लगाने के कारण इसकी मुद्रा या इसकी जो करेंसी है वो इतनी ज्यादा गिर गई है कि यहाँ पर इकोनॉमिक की बहुत खस्ता हालत हो गई है। अब खस्ता हालत हो गई है, यहाँ गरीबी बढ़ रही है, बावजूद इसके भी ये अपने हथियारों के ऊपर बहुत खर्च कर रहा है, बड़ी बड़ी फैक्ट्रियां लगा रहा है। तो इसके लिए तो एनर्जी चाहिए, एनर्जी चाहिए तो ये जाएगा यहाँ पर, इतने बड़ा भंडार जो मिला है कॉन्टिनेंटल कॉन्टिनेंटल शेल्फ तो खेलेगा ही ये।
तो अब देखने वाली बात यह है कि रशिया किसका साथ देता है। और ये थी पूरी कहानी। आने वाले टाइम में जब जो भी होगा, अगर इस कहानी में कुछ भी मोड़ आता है तो आप लोगों के सामने मैं इस कहानी को पेश करने वाला हूँ। तो बस आज के लिए इतना ही था। अगर पसंद आई है तो ये वीडियो शेयर करें, लाइक करें इस वीडियो को और सब्सक्राइब करें इस चैनल को।